हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि हम सभी को पता है कि Russia के ऊपर बढ़ चढ़कर sanctions लगाए गए हैं यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज के द्वारा। sanctions लगाने के पीछे का एक जो सिंगल मोस्ट उपदेश होता है वो ये होता है कि सामने वाले देश का economy को रोका जाए। अगर किसी भी देश का economy रुक जाता है तो ऑटोमेटिकली वो देश कोलैप्स कर जाता है। लेकिन अगर हम बात करें Russian economy के बारे में तो Russian economy पहले से कहीं ज़्यादा स्ट्रॉन्गर तरीके से इनका परफॉर्मेंस है और खास करके उन सब देशों के कंपैरिजन में जिन देशों ने Russia के ऊपर sanctions लगाए हैं। तो हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि Russia ने जो sanctions का इफेक्टिवनेस था उसको ऑलमोस्ट नल एंड वॉइड कर दिया। इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ सिलेक्टेड एग्जाम्पल्स की मदद से कि किस तरीके से Russia की economy ग्रो कर रही इतने sanctions के बावजूद। इस वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। एक बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल छपा है the Indian express में और इस वीडियो में मैं the Indian express के इन्फॉर्मेशन को आप लोगों के सामने शेयर करूंगा। Russia और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू होता है फरवरी 2022 से, जहां पे सिर्फ एक दिन में ही, यानी कि जिस दिन Russia ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया था, सिर्फ उसी सिंगल दिन में यूएस ने Russia के ऊपर 500 से भी अधिक sanctions लगाए थे। और ये उम्मीद किया जा रहा था कि इतने सारे sanctions लगाने के बाद Russia की जो economy है वो कोलैप्स कर जाएगी। लेकिन खास करके Russia की economy उन सब देशों से कहीं ज्यादा अच्छे परफॉर्मेंस में है जिन देशों ने Russia के ऊपर बढ़ चढ़कर sanctions लगाए थे। तो यहां से एक चीज हमें समझ में आता है कि अगर आपके पास कोई पावर है और अगर आप उस पावर का ओवर यूज करते हैं तो उस पावर में क्या कमियां हैं, क्या अच्छाई है, वो सामने वाले देश को मालूम पड़ जाता है और वो देश फिर उसी हिसाब से अपने प्लान को डिजाइन करता है और एज अ रिजल्ट चांसेस काफी बढ़ जाता है कि आपके sanctions का जो इफेक्टिवनेस है वो कंप्लीट तरीके से या क्लोज टू जीरो हो जाए। अगर हम फरवरी 2022 से अब तक हम देखेंगे तो मालूम पड़ेगा कि लगभग ढाई साल होने वाले हैं russiaukrainewar को। इसी बीच बहुत सारे ऐसे फेजेस आए जहां पे ये लगा कि शायद Russia इस वॉर को हार जाए और उस केस में Russia शायद ये धमकी दे कि वो न्यूक्लियर वेपन को यूज करना चाहता है वह या यूज करेगा। लेकिन बहुत सारे एक्सपर्ट्स हमारे बीच में जिनका ये मानना है कि Russia जानबूझ के इस वॉर को इतना लंबा खींचा कि जो यूक्रेन के जो आर्मी थे वो कंप्लीट तरीके से एग्जॉस्ट हो गए और अगर वॉर काफी लंबे दिनों तक खिंचता है तो उसके जो कॉस्ट होते हैं वो भी काफी बढ़ जाते हैं। वहीं पे बात किया जाए Russia के बारे में तो Russia बहुत हद तक वेपन्स को एक्सपोर्ट करता है। कहने का मतलब है कि इनके पास जो वेपन्स थे इनके खुद के थे। वहीं पे अगर बात किया जाए यूक्रेन के बारे में तो इनको सपोर्ट करने वाले यूरोपियन कंट्रीज थे और उसके बाद यूएसए और कनाडा। तो कहने का मतलब है कि यूक्रेन को बहुत हद तक डिपेंडेंट रहना पड़ा है अलग-अलग देशों के ऊपर। वहीं पर Russia ऑलमोस्ट सेल्फ डिपेंडेंट था। और खास करके अगर बात किया जाए रशियन आर्मी के बारे में तो इनके आर्मी जो है वो मच स्ट्रॉन्गर और मच लार्जर इन नंबर है और इनके जो ट्रेनिंग है वो कहीं ज्यादा अच्छे तरीके से ये ट्रेंड आर्मी है एज कंपेयर टू यूक्रेन। तो इनको कहीं ना कहीं इन सब बातों का अंदाजा था कि जैसे जैसे ये वॉर लंबा जाएगा वैसे वैसे वो सारे देश यूक्रेन को सपोर्ट करना बंद कर देंगे जो इनिशियल डेज में यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं। उसके बाद अगर बात किया जाए कि क्यों Russia की Economy ऑलमोस्ट कांस्टेंट तरीके से वो परफॉर्मेंस करते रहे, तो उसके पीछे का वजह है कि जो भी sanctions लगाए गए हैं Russia के ऊपर, उन सब sanctions में बहुत बड़े-बड़े गैप छोड़ दिए गए हैं। कहने का मतलब है कि इन सब गैप का इस्तेमाल करके या जो लूप होल होता है सिस्टम का, उसका इस्तेमाल करके Russia के साथ डायरेक्टली और इनडायरेक्ट तरीके से बिजनेस किया जाए। इसका एक जो बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा वो ये रखना चाहूंगा कि भारत Russia से क्रूड ऑयल परचेस कर रहा था और आज भी कर रहा है, जहां पे वो क्रूड ऑयल को फिर फर्दर वो रिफाइन करके वो सारे यूरोपियन कंट्रीज को भेज रहा था जो कल तक Russia से डायरेक्टली क्रूड ऑयल परचेस कर रहे थे। तो नॉर्मली क्रूड ऑयल में क्या सिस्टम है या क्या रूल बनाए गए हैं कि अगर आप किसी भी देश से क्रूड ऑयल परचेस करते हैं और उस क्रूड ऑयल को अपने देश में रिफाइन कर लेते हैं तो जो पहला देश का ओनरशिप होता है वो खत्म हो जाता है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे भले एज एन इंडियन हमें ये लग रहा हो कि हम Russia से सस्ते कीमत पे तेल खरीद रहे और हमें बहुत बेनिफिट हो रहा, तो मैं एक बात बता दूं कि इसमें जो सबसे बड़ा बेनिफिट हो रहा था वो हो रहा था यूरोपियन कंट्रीज को, और ये जो बेनिफिट हो रहा था उसको खास करके उस तरीके से डिजाइन किया गया था। भले बहुत बार ऐसा हुआ कि इंडिया को पुश किया गया कि आप Russia से ऑयल परचेज ना करें, लेकिन वो सिर्फ दिखाने और सिर्फ बताने के लिए था। लेकिन जो इस पूरे वॉर में जो बेनिफिशियरी हुए वो यूरोपियन कंट्रीज हुए, और उसके बाद क्या हुआ कि मार्केट में जो ऑयल का फ्लो था वो भी कॉन्टिन्यूअस तरीके से बना रहा। कहने का मतलब है कि जो कंजम्पशन होता है वो मोर और लेस आपके बराबर ही होते हैं, लेकिन अगर किसी भी तरीके से ऑयल का सप्लाई कम हो जाता तो मार्केट में ऑयल का प्राइस बढ़ जाता। तो उसके कारण क्या होता कि वो सारे देश कहीं ना कहीं बगावत करते या यूरोपियन कंट्रीज या यूएस से नाराज होते जिनको उसी क्रूड ऑयल का अधिक प्राइस पे करना पड़ता। तो इसका मतलब ये हुआ कि अननेसेसरी यूरोपियन कंट्रीज और यूएस उन सारे देशों के सामने बुरा बन जाता जो देश इस वॉर में न्यूट्रल रहना चाहते हैं। तो इन अ वे अगर हम इसको कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि जो ऑयल का मार्केट में फ्लो था उसको मेंटेन रखा गया और जो sanctions था उसको काफी लूज तरीके से Russia के ऊपर इंपोज किया गया। उसके बाद अगर बात किया जाए तो जो बिजनेसमैन होते हैं, चाहे वो भारत के व्यापारी हो, चाहे वो पाकिस्तान के हो, चाहे वो यूएस के हो, उनका जो प्राइम फोकस होता है उनका वो खुद का बिजनेस होता है। तो बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन Russia में बैठे होंगे जिनका जो बिजनेस डीलिंग होगा वो यूएस के बिजनेसमैन के साथ होगा। बहुत सारे ऐसे होंगे जो हाईली इंटरकनेक्टेड होंगे। तो अगर किसी भी तरीके से यूएसए या यूरोपियन कंट्रीज उन सब बिजनेसेस को होने से रोकता तो उसका जो इम्पैक्ट होता वो डायरेक्टली उसी देश को होता। फॉर एग्जाम्पल अगर मान ले कि ऐसे 20-50 डायमंड कंपनी है जो यूएस में है जिनका डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से Russia के साथ डीलिंग है, तो अगर उन सब कंपनीज को यूएस किसी भी तरीके से बिजनेस करने के लिए रोकता तो एक तो वो कॉर्पोरेट हाउस है यूएस का जो रिलेशंस होते वो खराब होता, और उसके बाद उस बिजनेस से जो टैक्सेस जनरेट होते हैं तो वो कहीं ना कहीं उस टैक्सेस का जो बेनिफिट है वो यूएस भी लेता है। तो कहने का मतलब है कि ये जो Russia के ऊपर sanctions लगाए गए हैं ये बस दिखाने के लिए लगाए गए थे, इसमें बहुत बड़े-बड़े गैप को छोड़ दिए गए थे ताकि उन सब गैप का इस्तेमाल करके बिजनेस को एज यूजुअल तरीके से चलाया जाए। उसके बाद जैसा कि हम सभी को पता है कि यूएस हो गया, Russia हो गया, चाइना हो गया, फ्रांस हो गया, इसराइल हो गया, ये सारे देश बढ़ चढ़कर वेपन्स एक्सपोर्ट करते हैं। इसी बीच क्योंकि Russia वॉर में था तो इसीलिए वॉर के टाइम में क्या होता है कि बहुत सारे मैन पावर का इस्तेमाल होता है सामान को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। तो जिसके कारण क्या था कि जो गवर्नमेंट का स्पेंडिंग था वो स्पेंडिंग काफ़ी बढ़ गया और इसी बीच लोगों को जो रोजगार था वो भी मिल गया। तो इसका मतलब ये होता है कि मार्केट में कहीं से स्टैग्नेशन नहीं हुआ, क्योंकि सरकार बढ़ चढ़कर एक्सपेंस कर रहे थे, तो जिसके कारण क्या हुआ कि जो मनी का फ्लो था Russia में वो बरकरार रहा, जिसके कारण क्या हुआ कि जो Russia की इकोनॉमी थी वो ऑलमोस्ट मोर और लेस सही तरीके से चलते हुए आए। इसी बीच अगर हम एक्सपर्ट्स की माने तो हमें मालूम पड़ता है कि Russia की जो इंडस्ट्रीज है उसके ऊपर बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज डिपेंडेंट हैं। तो कहने का मतलब है कि अगर आप Russia से सामान परचेज नहीं करेंगे तो उतने कम समय में आप कहां से रॉ मटेरियल्स या फिनिश्ड प्रोडक्ट को या मटेरियल को परचेज करेंगे, इसके बारे में आपको पता नहीं होता। तो कहने का मतलब है एक रिप्लेसमेंट ढूंढना काफी मुश्किल होता है। तो कितनी बार ऐसा दिखाया गया कि यूरोपियन कंट्रीज डायरेक्टली Russia से सामान तो परचेज नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो किसी थर्ड पार्टी को इंक्लूड कर रहे हैं उसमें, और उस थर्ड पार्टी की मदद से Russia के द्वारा जो रॉ मटेरियल्स बनाए जा रहे हैं उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल हम देख सकते हैं कि किस तरीके से रिसेंटली कनाडा ने एयरबस को ये परमिशन दिया कि आप रशियन टाइटेनियम का इस्तेमाल कर सकते हैं। और उससे भी बड़ी बात एक जो सामने आया है वो ये आया है कि जो Russian economy को संभालने वाले जो टीम है वो ऑलमोस्ट कांस्टेंट है। कहने का मतलब है कि वही लोग, वही मेंबर Russian economy को पिछले पंद्रह सालों से संभाल रहे हैं। तो इनके पास पर्याप्त समय है, इनके पास पर्याप्त एक आइडिया जनरेट हो गया है कि ये किस तरीके से क्राइसिस मैनेजमेंट को करे और किस लूप होल का कब इस्तेमाल किया जाए। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि Russia ने बहुत ही अच्छे तरीके से sanctions के जो पावर है इसको नल एंड वॉइड कर दिया, और उसके पीछे का एक जो सिंगल मोस्ट वजह हम समझ सकते हैं वो ये है कि Russia के नेचुरल गैस, पेट्रोलियम और भी बहुत सारे मिनरल्स के ऊपर ऑलमोस्ट 50% से भी अधिक यूरोपियन कंट्रीज डिपेंडेंट है और साथ में यूएसए भी। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.